एक खूप सुरत से जंगल में वेटा लाम की एक तोता रहता था इसको विक्की नाम का एक तोता अच्छा दोस्त है ऐसे दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे दोनों को भी अलग-अलग तरहा के नए खेल खाफी पसंद थे इसलिए हर दिन नए नए खेल, खेलते रहते थे विक्की और वेताल पंची विक्की, आज हम दूसरा और नए खेल खेलते हैं बहुत मज़ा आएगा, टीक है ना? टीक है वेताल, जल्दी से बताओ, कौन सा केल है? मैं और नहीं रुख सकता हूँ आज हम हाइडेंसिक वाला खेल केलते हैं विक्की, बहुत मज़ा आएगा वाओ वेताल, सुनने में ही काफी मज़ा आ रहा है, लगता है खेलने में भी बहुत मज़ा आने वाला है ऐसे केते हुए, दोनों पंची हाइडेंसिक वाला गेम खेलना शुरू करते हैं ऐसे दोनों पंची काफी देर तक खेलते हैं ऐसे इस बार वेताल आखों पर पट्टी बांद कर, खेलते वक्त सीधे जाकर, वो एक बुड़ी कबुतर से टकरा जाता है अरे-रे-रे, मुझे माफ कर दो ऐसे उस नीचे गिरे हुए कबुतर को उटा कर, वेताल और विक्की पंची उसकी पट्टी करते हैं ऐसे उनकी अच्छाई, काफी पसंद आती है उस बुड़ी कबुतर को उसके बाद अंजाने में हुई गल्ती के लिए भी, आप दोनों इतना सब कर रहे हैं मैं एक जादुई कबुतर हूँ, तुम्हें जो चाहिए, वो मांग सकते हो क्या सच में? अब हमें जो मांगने पर वो दे सकते हो? हाहा, पूछ कर तो देखो चोटे पंचियो ऐसे कहने के बाद, वेताल पंची बहुत देर सोचने के बाद हमें खेलना बहुत पसंद है, इसलिए हमें केलने के लिए कोई अच्छी से चीज दीजिए ऐसे पूछते ही, ठीक है कहकर, वो जादुई बुड़े का बुतर उन्हें खेलने के लिए एक जादूई लूडो गेम देती है वो दोनों उस गेम को देखकर काफी खुश होते है ये एक जादूई लूडो गेम है इस ग्लास में डाइस डाल कर घुमाने पर तुम्हारी पसंद का नंबर आएगा ऐसे कहते हुई वहां से चली जाती है बुडी कबुटर ऐसे उस गेम को लेकर अपने घोशले में जाते हैं विक़ी और वेटाल पंची और ऐसे उस गेम के साथ दोनों अच्छे से केलते थे इतने में वेटाल पंची को एक खया लाता है अरे विक्की, हम इस गेम को दूसरे पंचियों के साथ मिलकर केलते है ऐसे हम उनसे बेट लगा कर हर मैग जीट सकते है ऐसा मत करो वेताल पंची, ये बहुत गलत है ऐसे काफी समचाने की कोशिश करता है विक्की छिडिया लेकिन वेताल उसकी एक भी बात सुने बिना दूसरे पंचीयों को दोखा देने लगता है वो बिलकुल भी पसंद नहीं आता है विक्की छिडिया को इसलिए इसकी परिश्कार के लिए मुझे फिर से उस जादूई कबूतर से मिलना होगा ऐसे कहते हुए विक्की छिडिया बहुत महनत से उस भुड़ी कबूतर को ढूनने लगता है और उस खबूतर को सारी बात बताता है तब वो कबूतर तुम ये लो विक्की ये ग्लास उसी ग्लास की तरहा जादूई है वेतल पंची की नजरों से बच कर उस ग्लास की जगा पर इस ग्लास को रख दो उसके बाद देखो असली खेल ऐसे उस ग्लास को लेकर विक्की चिडिया अपने घर जाकर वेतल की ग्लास को उस दूसरे ग्लास से बदल देता है उस बात से अंजान वेतल तोता अगले दिन सुभा केल लेके लिए जाता है हाँ आओ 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 केल शुरू करते हैं हमेशा की तरह तुम जीतोगे तो पूरे पेसे ले लो और मैं जीतोगा तो आदे पेसे ले लूँगा ऐसे केते हुए खेल शुरू करता है वेतल लेकिन हमेशा की तरह उस ग्लास को घुमा कर डाइस डालते ही उस ग्लास में से एक बहुत बड़ी लकड़ी निकल कर वेतल को जूर से मारती है मेरा शर्फ उट गया है ऐसे इदर उदर देखते हुए फिर से खेल शुरू करता है लेकिन फिर से डाइस डालते ही उस ग्लास में से लकड़ी बाहर निकल कर फिर से वेतल को पीटती है ऐसे कितनी बार दोखा देने के बारे में सोचकर केलने पर उतनी बार वो लकडी आकर उसकी पिटाई करती है मुझे ये केल नहीं चाहिए मा, मैं और मार नहीं का सकता हूँ ऐसे केते हुए उस केल को चोड़कर चला जाता है वेताल इतने में विक्की आकर सारी बात बता कर उसे सुदारने को केता है तब वेताल को अखल आती है और वो अपनी घलती के लिए माफी मांग कर अच्छे से रहने लगता है